सहाब जी यहां पर MP में मनावर रोड पर पुलिस गाड़ी का चालान काट रही है आप बताओ क्या करें इनसे पूछो क्या रसीद देंगे तुम्हारी गाड़ी में तो भूरा भरा है तुम तो चलान कटवा ही लो सहाब मेरी गाड़ी तो हर बार सीमेंट भर कर यहीं से गु सरकारी वाहन को चलाने वाले एकनीजी चालक की कहानी है यह चालक चोकी के पास दिन रात मार्ग से गुजरने वाले ट्रकों और पीक अप वहनों कोई अवैद वसूली करता है आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं यह चालक किस तरह से वहनों को डोक कर उनसे वसूली कर है आपको बता दे के जिले के मांगोंदा मनावर मार्ग से प्रति दिन सैक्रों ट्राले और ट्रक सही कई पिक अप वहन गुजरते हैं मनावर और जीरबाज शेत्र में सीमें कंपनियों द्वारा उत्पादन मार्ग से भारी वाहनों का आवगवन पूर्व की तुलना में क चालानी कारवाही के नाम पर जमकर अवैद वसूली की जा रही है। ऐसा नहीं है कि केश्वी पूलिस चोखी प्रभारी आरसी डामोर और पी एसाई मन्जुलता को इस बारे में कोई जानकारी ना हो। जानकारी तो सभी को है किन्तु वसूली के बाद बंदर बाट में सभ प्रति दिन सुभय में रेत से भरे वहानों और रात में मवेशी भर कर जाने वाले पीकप वहानों से जम कर वसूली की जाती है सूत्र बताते हैं कि वसूली से प्रति दिन चोकी स्टाफ की 10 से 15 हजार उपए प्रति दिन की कमाई है जो की प्रति महा करीब 3 से 4 लाग रुपे होती है सबसे बड़ी बात यह है कि चालक मुकेश समाने नागरिक नहीं पुलिस स्टाफ बनकर भारी वाहन चालकों से वसूली करता है और पास में ही पुलिस का वाहन भी खड़ा करता है ताकि किसी को उस पर कोई शक्त न हो जब इस बारे में धार के पुलिस अधिक्षे कादित्य परताप सिंग से बात की गई तो उन्होंने बताया कि केश्वी पुलिस चोकी का मामला संग्यान में आया है इस मामले में संबंदित के खिलाफ उचित कारेवाही की जाएगी मद्य परदेश से स्टेट हैट अमर वर्मा की रिबॉर्ट ऐसे ही लेटेश पर पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वार स्टेट एंटराइब